कि अगर आपको भी ट्रोइंग करना पसंद रेक जाना चाहों कि आपकी ट्रवंग्स आपको कर दोस्तों बात हैं, तो ये आपकी पर आप बहुत कुछ बताती हैं और ये वाकरी में बताती हैं कि आप जाना चाहोगे कि आपकी ट्रॉंग्स आपको normal बनाती है नहीं तो चलिए चलिए इन ट्रॉंग्स के बारे में कुछ नया जानते हैं पर आप बहुत कम लोगों को बताते हो अपने आइडियास के बारे में क्योंकि आपको लगता है कि दूसरे लोग पहले सी जानते हैं किसी चीज के लिए पर्सिस्टेंट हो मतलब कि आप पक्की रहा देगे हो और लोग आपके अंगेस में क्यों ना हो और आप सिचेशन को कूछते भी नहीं हो नमबर फूर अगर आप अपने बेंट से ये कुछ भी ट्रोग करते हो इंट्रोंग्स की तरह ये आपके पर्सनलिटी वारे में बहुत कुछ बढ़ाती है अगर आप लोग की ट्रोंग्स बनाते हो इसका मतलब खुद को सुरक्सित महसूद नहीं करते हो और वोसित करते हो कि आप अपनी रेस्पॉन्सिलिटी से दूर हो सपूँ अगर आप सिंपल सा चित्र बनाते हो ये चीज पताते हैं कि अप स्हुद आप अकेले हैं खुस हो ना कि बीड में अगर आपका डूरल डिटेल में है तो इसका मतलब आप हड़ चीज में perfect हो arrows अगर आप arrows बनाते हो तो ये direction और मंजिल बताते हैं हमाई जिन्दिगी की अगर आप उपर वाला arrow बनाते हो तो इसका मतलब आप सुल्जे हो आदमी हो और सब का आप ठीक से करते हो अगर आपका arrow नीचे की तरफ है तो इसका मतलब आप self focus हो खुद पर focus रखते हैं आप सिर्फ अपने बारे में सूचते हैं अगर आपका arrow left में है तो इसका मतलब आप पास्ट के बारे में सूचते हैं और आपको पुरानी बाते याद करना अच्छा लगता है चाहें अच्छी हो या बुरी मेरा भी arrow left साइड में है आप मुझे comment में बताना कि आपका arrow कौन सी direction में है अगर आपका right साइड में है तो इसका मतलब आप future की तरफ देखते हो आगे future के बारे में सूचते हो नमर 2 इंक blood test इसमें इंक के धबों से एक अजीब सी drawing मना दिये जाती है जिससे आपको पता करना पड़ता है कि यह किस चीज़ की drawing है आपके बार सिर्फ 10 seconds है तो उचने के लिए इसमें कुछ लोगों को बैट भी दिख रहा है इसका मतलब आप healthy हो अगर आपने हाथ ही देखा है तो इसका मतलब आपके अंदर थोड़ा सा डर है अगर आपने चिडिया देखिये तो इसका मतलब आप commitment करना अच्छा नहीं लगता आपको और आप open रहना पसंद करते हो सब्सक्राइब आपको सबसे पहले क्या दिखता है फोटो में आपके पास 10 सेकेट्स है आपजब कीजिए फोटो को तो आपको सबसे पहले दिखाए इसका मतलब आप और आप हमेशा सीखना चाहते हो चीजों को अगर आपने apple देखा है तो इसका मतलब आप दूसरों के साथ अच्छा भीव करते हो और आप उन लोगों में हमेशा positive से सूचते हो अगर कोई गलती करते तो आप उसे positive में ले comments में जरूर बताइएगा thanks